यह छोटा सा पौधा देख रहे हो मित्रों, यह तुलसी की एक प्रजाति है और हमारे इधर इसको मेमरी नाम से जाना जाता है और तुलसी से ज़्यादा यह पावरफुल होता है, तेज होता है। इसमें एक प्रकार से इसकी खुशबू जो आती है उसमें उड़नशील तेल होता है और इसके पौधे के पास मच्छर कभी नहीं आते। यह हरा होता है और इसमें रोए होते हैं, भूरा भूरा रंग के रोए होते हैं, सफ़ेदी लिए हुए और मंजरियों में लगते हैं, जैसे कि तुलसी लगता है उसी तरह से इसकी मंजरियाँ होती है। लगभग दो से तीन फुट तक के बड़ा होता है और पुष्प सफ़ेद होते हैं, वाइट कलर का आपको बता रहा हूँ। डंठल मजबूत होता है तुलसी की तरह, इसकी माला तुलसी की तरह बनाकर भी लगाया, पहना भी जा सकता है। और हमारे इधर इसको गोवर्धन जो पूजा होता है, जिस दिन ही लक्ष्मी पूजा होता है उस दिन गौ माता का गोबर का गोवर्धन बना करके इसको पूजा की जाती है। इसको रख करके और बैल और गाय के सींग में बांधा जाता है। यह छत्तीसगढ़ के वनांचलों में इसकी खूब प्रयोग होता है। जैसे किसी भी को बिच्छू ने या सर्प ने काटा हो तो इसका रस निकाल करके पत्ती का अगर आप पीते हो तो बिच्छू का हो या सर्प का जहर हो उसको मिटाता है। इसके साथ में बिच्छू जिस जगह काटा हो या सर्प ने उस जगह पर इसको रुई के फोए से इसका इसको लगा देने से विष का निवारण होता है। उसके बाद तुरंत आप डॉक्टर के पास ले ले जा कर के आप चिकित्सा करा सकते हैं। प्राथमिक उपचार के लिए बहुत बढ़िया है। सर्दी जुकाम में शहद और अदरक के साथ इसकी पत्ती का रस पिलाने से जो सर्दी है, जुकाम है, खांसी है, उसमें रामबाण काम करता है। श्वास रोग में यह इसकी पत्ती का रस निकाल करके आप उसमें शहद अदरक मिला करके आप नित्य सेवन करते हैं खाली पेट, तो आपके श्वास रोगों में भी अत्यंत लाभ कर दे। फेफड़ा का जो सूजन है और जो कफ है उसको भी यह निकालता है। यह मेमरी, इसमें एक उड़नशील तेल होता है और उड़नशील तेल होने के कारण से यह अत्यंत खुशबू करती है। जैसे घर में किसी प्रकार से वास्तु दोष हो रहा हो और जैसे किसी ने बोल दिया पंडित जी ने कि तोड़ फोड़ लगा, तो आप कुछ मत कीजिएगा, चारों दिशाओं में इसकी पौधे को लगा देते हो तो वास्तु दोष का जो प्रभाव है उसको नष्ट करता है। यह ऐसे तो भारत भूमि में लगभग ढाई सौ प्रजा, सौ के प्रजाति के लगभग तुलसी का पौधा मिलता है। देखिए हुबहूब तुलसी की समान दिखाई देता है। यह खरपतवार के रूप में बाहर क्षेत्र में यह सर्वस्व उगता है। इसको ये थोड़ा सा स्पर्श करोगे इतना खुशबू आता है तो पूछो मत। आयुर्वेद में भी इसका प्रयोग होता होगा, लेकिन हम आयुर्वेद में इसके बारे में अभी तक पढ़े नहीं हैं, तो हमने कैसे, लेकिन अपनी क्षेत्रीय भाषा का जो प्रयोग है उन, उनका प्रयोग आप लोगों को मैंने बताया है अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से, तो आपको लाभ मिल सके करके हम सही जानकारी आपको दिए हैं भाई, तो आप इसका प्रयोग कर सकते हो। ये हम मेमरी का, और जैसे किसी को बरर ने काटा हो या किसी जहरीला कीट ने काट दिया हो तो इसका रस निकाल कर लगाने से भी तुरंत और उस जगह लगा दो तो उसका मलने मात्र से ही उसको ठीक करता है। यह यह इतनी सामर्थ्य है इसका। जैसे किसी को पथरी हो गया हो तो इसकी पत्ती, इसकी पंचांग को कूट पीस कर पाउडर बना करके आप इसकी नित्य सेवन करते हो खाली पेट, तो उस पथरी को भी गलाकर यह नाश करता है यह मेमरी। तो इस मेमरी को आप देख लीजिएगा, ये हमारी ये आदिवासी भाषा में इसको मेमरी कहा जाता है, तुलसी की समान होता है। तो इस तरह से आप पथरी का प्रयोग करके आप पथरी रोग से भी मुक्ति पा सकते हो। और यह एक सर्वसुलभ वनौषधियाँ हैं। और जैसे किसी के शरीर में, चाहे इंसान हो पशु हो, कीड़ा पड़ गया हो, घाव होकर के कीड़ा पड़ जाता है, तो इसकी पत्तों को निकाल लीजिए। निकाल करके उसको मस्त चटनी जैसा इस पत्थर से पीस लेना है, साफ सुथरा पत्थर से, और उस जगह पर उसको भर करके पट्टी बांध देने से घाव को तो भरता ही है, लेकिन साथ साथ में वो कीड़े होते हैं उसको पूर्ण रूप से यह तुरंत मार देता है। इसकी इतनी तीव्र गंध निकलती है कि इसकी खुशबू में उड़नशील एक प्रकार का तेल होता है, मैं आपको गलत नहीं बता रहा हूँ। इस तरह से आप इसे कीड़े कीड़ों को भी मार मार सकते हो, चाहे इंसान का हो या पशु का हो। इससे घाव भी जल्दी भरता है। तो इस तरह से आप इसका प्रयोग कीजिएगा। कोई भी चीज़ जहरीले जीव जंतु काटे हो या किसी भी प्रकार से श्वास हो या पथरी हो, इस पर यह रामबाण काम करता है। तो मेरे भाई बहन अच्छी तरह से आप लोगों को दिखाया, देख सकते हो। और ये सूरज की रोशनी कारण आपको कुछ समझ आया ना आया ये मैं नहीं कह सकता। तो इस तरह से आप इस पौधे को आप, इसकी पत्ती हरी होती है, बड़े खुशबू होती है। वास्तु दोष पर तो रामबाण काम करता है। मैं अपनी वीडियो को समाप्त करता हूँ, तब तक के लिए हरि ओम, जय गायत्री।